अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि इंशाअल्लाह आप सब लोग ठीक ठाक होंगे और बहुत खुश होंगे। आज हम बना रहे हैं ज़बरदस्त सी biryani. तो सबसे पहले हम राइस बॉईल करेंगे। राइस के पानी के पहले मैंने पानी चढ़ाया, उसमें मैंने थोड़ा सा पुदीना, दो तेज़पात और साथ में थोड़ा सा नमक, यानी कि वन टीस्पून जिसे कहते हैं नमक, और चार से पाँच जो थी वो ब्लैक साबुत काली मिर्च थी। तो चावल डेढ़ घंटा भिगोने के बाद मैंने इसमें शामिल करके बॉईल कर लिए। इनको अच्छे तरीके से आपने बॉईल करना है सबसे पहले, ठीक है। मतलब कहते हैं ना कि एक कनी कच्ची रखनी है, तो आपने बिल्कुल भी एक कनी कच्ची नहीं रखनी, क्योंकि जब आप लास्ट पर biryani को दम देते हैं तो उस टाइम आपके चावल जो होते हैं ना वो फिर हार्ड रह जाते हैं। इसीलिए आपने राइस को फुल बॉईल करना है। ये जनाब आपकी biryani ऐसी ज़बरदस्त बनेगी अगर आप इस तरीके से बनाएंगे तो जो जो भी खाएगा ना आपकी तारीफ़ें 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 करता जाएगा बस। तो चलें जी, राइस हमारे हो गए हैं बॉयल, उन्हें हमने सेपरेट से निकाल के रख लिया है। अभी हम एक कढ़ाई लेंगे और इसमें शामिल करेंगे कुकिंग ऑयल। कुकिंग ऑयल आप कोई भी यूज़ कर सकते हैं, किसान कनोला कर लें या मतलब कोई भी जो आपके घर में अवेलेबल हो, या घी यूज़ करते हैं, या फिर मतलब आप ऑलिव ऑयल यूज़ करते हैं। मैं तो सरसों का ऑयल यूज़ करती हूँ, तो इसीलिए इसी में सब खाने बनते हैं और सब बहुत खुश होकर खाते हैं। तो ये जी हमने इसमें प्याज डाल दिया है। प्याज हमने बारीक बारीक लंबा काट लिया था। ये मैं biryani बना रही हूँ दो लोगों के लिए, मतलब उनमें से एक तो मैं ही हूँ। <laughs> तो जी ये जी प्याज जैसे ही लाइट ब्राउन होगा तो इसमें हम डाल देंगे टमाटो प्यूरी, ठीक है। मेरे पास फ्रीज़ किए हुए टमाटर थे, आप फ्रेश भी डाल सकते हैं। तो फ्रीज़ किए हुए टमाटर थे, मैंने उनको कुंडी में डाला और अच्छे से कूट लिया, कूट के उसकी प्यूरी बना ली। तो इसको इसको अच्छे से बस आपने मसाला, ये ध्यान रखना है कि मसाले को आपने अच्छे तरीके से भूनना है, ठीक है। अब इसमें शामिल कर देंगे हम चिकन, और चिकन को हम अच्छे तरीके से भूनेंगे, क्योंकि हम जितने अच्छे तरीके से इसका मसाला भूनेंगे हमारी biryani उतनी ही टेस्टफुल और मज़े की बनेगी। तो इसको अच्छे तरीके से भूनें और आहिस्ता आहिस्ता हम इसमें मसाले शामिल करते जाएंगे।
आप लोग कमेंट्स भी किया करें, रिव्यूज़ भी दिया करें ना कि कैसी बनी है, कैसी बनाई है। आप कुछ भी नहीं बताते। और अभी हमने इसमें शामिल कर दिया है अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट। यानी कि अदरक और लहसुन और हरी मिर्च, इन तीनों को अच्छे से कूट ली है, फ्रेश कूटा है। अगर आप फ्रेश यूज़ करेंगे तो ज़्यादा बेस्ट है, क्योंकि पेस्ट अगर पड़ा हो तो उसका टेस्ट वो नहीं आता जो फ्रेश का आता है। इसीलिए आप भी फ्रेश यूज़ करें। अभी इसमें हमने शामिल किया है हाफ़, जिसे कहते हैं टीस्पून हल्दी, हाफ़ टी स्पून इसमें गई है सुरख मिर्च। इसको अब अच्छे से भूनें, क्योंकि एक बात याद रखिएगा कि जो होती है ना सुरख मिर्च, सुरख मिर्च को हमने ऑयल में अच्छे से भूनना है। जब हम ऑयल में अच्छे से भूनेंगे ना तो हमारा सालन या कोई भी चीज़ जो हम बना रहे हैं ना उसका टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। अभी हमने इसमें शामिल कर दिया है हाफ़ टी स्पून ज़ीरा। तो अगर आप मिर्च को अच्छे से नहीं ना भूनेंगे, सुरख मिर्च को, तो ये जो मिर्च है ना इसका टेस्ट अजीब सा आएगा, ये कच्ची रह जाएगी, तो खाने वाले इतने पसंद नहीं करते फिर। इसीलिए इसको अच्छे से भुना करें, बल्कि टोटल मसाले जो आल हैं सबको अच्छे से भुना करें। अभी हमने इसमें साबुत गरम मसाले शामिल किए हैं, बड़ी इलायची, दालचीनी और दो लौंग, ठीक है। और साथ ही हमने इसमें ये जो है ना मैंने नमक शामिल कर दिया है, वन टीस्पून नमक गया है। अभी ये जो दही है और इसके अंदर है शान का biryani मसाले का जो है ना दो चम्मच शान का biryani मसाला, वो मैंने दही के अंदर अच्छे से मिक्स किया है। उसको मिक्स करके मैंने फिर इसमें शामिल किया है। और साथ ही जा रहा है आलू बुखारा। हाँ, एक बात ध्यान में रखिएगा कि अगर आप biryani मसाला डायरेक्ट डालेंगे ना तो वो जल जाएगा और वो टेस्ट अच्छा नहीं आएगा। तो इसीलिए उसको कोशिश करें कि दही में शामिल करके अच्छे से मिक्स करके तो फिर आप उसको ऐड करें, उसका टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। और ये है जी आलू बुखारा, जो कि है मेरे ख़्याल में तो मेरे लिए तो ये है biryani की शान है, और मेरे लिए तो ये इतनी मेरी फेवरेट चीज़ है, मुझे ये बहुत पसंद है। बनाते बनाते यकीन करें मैंने तो दो से तीन खा लिए थे। <laughs> तो मुझे याद आ गया वो टाइम। अभी हमने थोड़ी सी इसमें पुदीना शामिल कर दिया है। तो मैं आपको बता रही थी कि मुझे वो टाइम याद आ गया जब मैं जॉब करती थी, तो मेरा जो बैग होता था ना, मेरे बैग में नो मेकअप कुछ भी ऐसी चीज़ नहीं होती थी, ठीक है। मेरे बैग में क्या होता था, वन के जी आलू बुखारा। <laughs> जो कि मैं खाती रहती थी, खाती रहती थी, खाती रहती थी। मतलब मेरा ये मेरे लिए तो मोस्ट फेवरेट है, मुझे ये बहुत पसंद है। अच्छा जी, अभी हमने इसको पाँच मिनट के लिए दम दे दिया था। अभी हमने इसमें दो सब्ज़ इलायची शामिल की है, ठीक है। उसको खोल के नहीं डालना, ऐसे ही। सब्ज़ इलायची जो टेस्ट देगी ना, जो खाएगा ना फिर biryani, वो अपनी उंगलियां चाट जाएगा। हो सकता है आपकी उंगलियां भी चाट ले। <laughs> तो जी ये मसाला हमारा अच्छे से भुन रहा है, इसको अच्छे तरीके से भुने। ऑयल आहिस्ता आहिस्ता से सेपरेट होना शुरू हो गया है। मिलते हैं अभी हम पाँच मिनट के बाद। तो चले जी, ये पाँच मिनट दोबारा से हो गए हैं। देखिए हमारा मसाला बहुत अच्छे से तैयार हो गया है, ठीक है। अभी हम इसमें से थोड़ा सा मसाला अलहदा निकाल लेंगे, क्योंकि अभी हम biryani को दम देंगे और इसकी लेयर्स बनाएंगे, इसीलिए थोड़ा सा मसाला निकाल लेंगे। <clears throat> ये जी हम निकाल रहे हैं मसाला, ताकि इसको हम biryani, तह वाली biryani में ऊपर डाल दें लास्ट पे। आजो भाई आजो, बोटियाँ पता नहीं क्यों नहीं बाहर आ रही। <laughs> मैंने जो biryani बनाई है ना, ये सिर्फ़ दो लोगों के लिए बनाई है। तो आप अपने मतलब जितने अफराद के लिए आप बना रहे हैं उसी हिसाब से आप चीज़ों की क्वांटिटी रखें। ये सिर्फ़ दो अफराद के लिए चीज़ें थी जिसके हिसाब से मैंने biryani बनाई है। तो ये जी पहली लेयर हमारी राइस की आ गई है। अब ये जो मसाला हमने सेपरेट किया था वो हमने ऊपर डाल दिया है। इसको अच्छे से फैला लें। तो फैला के अब हम इसकी करेंगे कमाल की और मज़ेदार सी और दिल दहला देने वाली टॉपिंग। <laughs> तो ये जो बचे हुए चावल थे ये हमने ऊपर डाल दिए। अब हम इसकी करेंगे टॉपिंग। तो टॉपिंग याद रखिएगा, टॉपिंग भी biryani की जान होती है, कमाल की होती है। अभी हमने दही, धनिया और पुदीना काट के रख लिया था। ये जी हम पुदीना ऊपर डाल देते हैं, <clears throat> थोड़ा सा पुदीना डाल दें और साथ ही उसके बाद अब थोड़ा सा धनिया भी डाल दें। ये आ गया जी धनिया। अब ये बारीक बारीक से लेमन्स मैंने काट के इनको रख लिया था। ये तीन से चार या पाँच या एक लेमन बल्कि उसके पीसेस करके ना बारीक बारीक लेयर्स कटिंग करके आप उसको ऊपर डाल दें।
और लास्ट पे हमने डाल देनी है हरी मिर्चें। और ये जो है ना ज़रदा रंग, ये मैंने दही में शामिल किया है, हाफ़ टी स्पून ज़रदा रंग दही में इसको मिक्स करके अच्छे से फिर मैंने लास्ट पे ऊपर डाला है। उसकी वजह यही है, दही में इसलिए शामिल करके इसको डाला है ताकि ये पूरे चावलों में फैले ना और सब चावल पीले ना हो जाएं। वो फिर चावल अच्छे नहीं लगते जब सारे चावल पीले हो जाते हैं। इसीलिए जो दही है इसको कंट्रोल करता है। तो जिस जगह पे हमने इसको डाला है ना, इसने उन्हीं चावलों को सिर्फ कलर देना है। तो इसीलिए फिर वो कैसी biryani हुई जो जी मतलब लोग ऐसे करते हैं कि पानी में मिक्स करके भी ज़्यादातर लोग डालते हैं, लेकिन उसका भी एक तरीका होता है, वो भी इंशाल्लाह नेक्स्ट जब मैं biryani बनाऊंगी तो आपको बताऊंगी। बहरहाल मुझे इस तरह बेस्ट लगता है। तो ये जी हमारा biryani को दम आ गया है ज़बरदस्त सा। अभी हम आपको हिला के दिखाते हैं कि हमारी biryani कैसी ज़बरदस्त बनी है, ख़तरनाक बनी है। ये देखें जी धुएंदार biryani. तो आप लोग भी ट्राई करें, मुझे कमेंट्स बॉक्स में लाज़मी बताइएगा कि आप लोगों ने कैसी बनाई है। कमेंट्स कीजिएगा, रिव्यूज़ दिया करें और बेल आइकन पे भी प्रेस कर।